पेरे प्यारे देश्वासियों, भारत ही नहीं, आज पुरी दुनिया के लिए ये गर्व का विशह है, कि आज जब हम गांधी 150 मना रहे हैं, तो इसके साथ ही 130 करोड देश्वासियों ने सिंगल यूज प्लास्टिक से मुक्त होने का संकल्प लिया है। परियावरान समरक्षन की दिशा में भारत ने पूरे विश्व में जिस प्रकार की लीड ली है, उसे देखकर आज सभी देशों की नजरें भारत की और ठीकी हैं। मुझे पुरा विश्वास है आप सब दो अक्तूबर को सिंगल यूज प्लास्टिक से मुक्ति के लिए होने वाले अभ्यान का हिस्सा बनने वाले ही हूंगे। जगा जगा लोग अपने अपने तरीके से इस अभ्यान में अपना योगदान दे रहे हैं। लेकिन हमारे ही देश के एक नवजवान ने एक बड़ा ही अनोखा अभ्यान चलाया है। उनके इस काम पर मेरा ध्यान गया। तो मैंने उनसे फोन पर बात करके उनके इस नए प्रयोग को जानने समझने की कोशिश की हो सकता है। उनकी ये बातें देश के और लोगों को भी काम आए। स्रीमान रिपू दमन बेलवी जी एक अनोखा प्रयास कर रहे हैं। वे प्लॉगिंग करते हैं। जब पहली बार मैंने प्लॉगिंग सब्द सुना तो मेरे लिए भी नया था। विदेशों में तो शायद ये सब्द कुछ मात्रा में उपयोग हुआ है। लेकिन भारत में रिपू दमन बेलवी जी ने इसको बहुत ही प्रचारित किया है। आईए उनसे कुछ बातें करते हैं। हलो रिपू दमन जी नमस्कार। आप जो ये प्लोगिंग को लेकर के इतना बड़ा समर्पित भाव से काम कर रहे हैं। तो मेरे मिन में जिग्यासा थी तो मैंने सोचा मैं खुदी फोन करके आपसे पूछू। ये कल्पुना कहां से आई आपके मन में ये शब्द और तरीका कैसे मन में आया। युवाओं को आज कुछ चाहिए कुछ इंट्रेस्तिंग चाहिए उनको मोटिवेइट करने के लिए। तो मैं तो मोटिवेट हो गया। अगर मेरे को 130 करोड भार्तियों को इस मुहीं में जोड़ना है तो मुझे कुछ कूल करना था कुछ इंट्रेस्टिंग करना था तो मैं खुझ एक runner हूँ, तो सुभे जब हम run करते हैं, तो traffic कम होता है, लोग कम होते हैं, तो पूरा और trash और traffic सबसे ज़्यादा दिखता है, और मन की बात के मात्यम से देश वास्यों को भी पता चले। और आपको जान के खुशी होगी कि पिछले साल काफी सारी fitness magazines ने इंडिया का टॉप fitness trend इसको नॉमिनेट किया है, इसको आपको बताईए है इस बात के लिए, तो अभी आपने पांच सितंबर से कोचिश न शुरू किया है, जी सर, इस mission का नाम है RLN Run To Make India Little P, जैसे आपने October 2nd को एक historic verdict देना है, and I'm sure कूडा मुक्त होगा, तो प्लास्टिक मुक्त भी होगा, and वो एक इंडिविजबल रिस्पोंसिबिलिटी आएगी, and I am running and cleaning up 1000 km, covering 50 cities, तो सबने बताया कि यह दुनिया की longest clean-up drive होगी, और इसके साथ-साथ हम एक बहुत ही कूल तर तोशल मीडिया प्लास्टिक बट सिंगल यूज एनिसिंग जो आप कम्प्लीटली अपनी लाइफ से हटा देंगे, वा, आप पांच सितंबर से निकले हो, तो क्या अनुभव है आप तक का अभी तक तो बहुत चानुभव रहा है, पिछले दो साल में भी हमने 300 के आज-पास अभी हमने उडूपी में किया, वहां पे एक स्कूल इंवाइट आया, तो चोटे-चोटे बच्चे साथ, 3rd स्टांडर से लिके 6th स्टांडर तक उनको एक वरक्शॉप देने के लिए था मेरे को आदे घंटे के लिए, और वो आदे घंटे का वरक्शॉप तीन घंटे का अपने पेरेंट्स को बताना अपने पेर्ट्स को बताना अपने पेर्स को बताना वह सबसे बड़ा मोटिवेशन होता है हमारे लिए इसको नेक्स लेवल कर जाना रिपु जी परिश्रम नहीं है एक साधना है सच्पुच में आप साधना कर रहे हैं मेरी तरफ से बहुत बढ़ाई देता हूं लेकिन मान लीजिए आपको तीन बाते देश वास्यों को कहनी है तो ऐसे तीन बाते स्पेसिफिक क्या संदेश देंगे आप मैं आक्शली तीन स्टेप्स देना चाहूंगा तूर लिटर फ्री इंडिया तूर पूड़ा मुख भारत सेप नमबर वान पूड़ा पूड़े दान में डालें सिरफ नमबर टू कोई भी आपको पूड़ा दिखता है जमीन पर उसको उठाएं और पूड़े दान में डा जबात देखे रिपू जी बहुत सरल सब्दों में और सामान्य मानुवी कर सके उस भाषा में आपने प्रकार से गांधी जी के सपने को लेकर के चल रहे हैं साथ-साथ गांधी जी की जो सरल्दों में बात बताने का तरीका था वो भी आपने एड़ाफ कर लिया है इस्टे कि नवजवानों को पसंद आये उस तरीके से इस पूरे कारकम को ढाला है मैं आपको बहुत बधाई देता हूँ और साथियों इस बार पुझ्य बापु की जेंति के अवसर पर खेल मंत्राले भी फिट इंडिया प्लॉगिंग गरन का आयोजन करने जा रहा है दो अक्तूबर को दो किलोमेटर प्लोगिंग पूरे देश भर में यह कारकम होने वाले हैं यह कारकम कैसे करना चाहिए कारकम में क्या होता है यह रीपू दिमन जी के अनुभव से हमने सुना है दो अक्तूबर से सुरू होने वाले इस अभियान में हम सब को यह करना है कि हम दो किलोमेटर तक जोगिंग भी करें और रास्ते में पड़े प्लास्तिक के कचलों को भी जमा करें इसे हम न केवल अपनी सहत का ख्याल रखेंगे बलकि धरती मा की सहत की भी रक्षा कर सकेग मुझे विश्वास है कि 130 करोड देश्वासी इस दिशा में एक कदम उठाएंगे तो सिंगल यूज प्लास्तिक की मुक्त होने की दिशा में अपना भारत 130 करोड कदम आगे बढ़ जाएगा रिपो दमन जी फिर एक बार आपको बहुत बहुत धन्यवाद और आपको आपकी टीम को और ये नई कलपकता के लिए मेरी तरब से बहुत बहुत बधाई